नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे और भैया कुशल मंगल होंगे, है ना। लेक्चर वेक्चर नहीं है आज मेरे पास, ना ना बिल्कुल लेक्चर नहीं है, एक परसेंट भी लेक्चर नहीं है। बट आज का टॉपिक ऐसा है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, <clears throat> because CSAT 2023 के बाद जो हड़कंप मचा था ना, ये लेक्चर उस हड़कंप को कम करने में आपकी सहायता कर सकता है। ये how to start preparation for CSAT 2024, ये सिर्फ उनके लिए, काफ़ी बच्चे तैयारी कर चुके हैं, मेरे पास बहुत सारे बच्चे, बट ये स्पेशल उनके लिए है जो अभी भी नॉन सीरियस स्टूडेंट्स हैं। मैं तो नॉन सीरियस ही कहूँगा, जो अपनी एक साल की तैयारी को पीछे छोड़ के सिर्फ यही सोच रहे हैं कि लास्ट के दो तीन महीने में CSAT पढ़ लेंगे और हो जाएगा। भैया नहीं होने वाला, समझो, आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा इस चीज़ को कि भैया अब वो चीज़ नहीं है। और वो भी छोड़ दो कि कैट फैट पढ़ना पड़ेगा, कुछ नहीं पढ़ना, सिंपल एक अच्छी बेसिक तैयारी से, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज से आपका CSAT बेहतरीन तरीके से निकल सकता है। कैसे, वो मैं बताऊंगा आज आपको इस पूरी वीडियो में कि कैसे आप कम एफर्ट्स के साथ <coughs> ज़्यादा तैयारी कर सकते हैं, और अगर अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे हमारे साथ तो क्या आपको फ़ायदा मिलेगा उसका। ठीक है, सबसे पहले बात, कुछ क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चन के जवाब के रूप में मैं आपसे कुछ लाइनें पूछूंगा, कुछ प्रश्न पूछूंगा, तब मैं आपको उसका जवाब भी मैं दूंगा। क्लियर? चलिए, सबसे पहले वाई, क्यों तैयारी शुरू करना चाहिए? क्योंकि भैया हमारे एक साल की तैयारी है, इसके ऊपर अगर CSAT क्वालिफाई नहीं हुआ तब कुछ भी नहीं होगा। अच्छा, इसके लिए इतना ही। नेक्स्ट देखो मेरे पास क्या है, मैक्सिमम जो बच्चे हैं ना, मैक्सिमम जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है जिन्होंने भी तैयारी नहीं शुरू की, उनको यही नहीं पता कि, ये तो पता है वाई कि तैयारी क्यों शुरू करनी है, क्योंकि CSAT के बिना आप आईएएस नहीं बन सकते। बट 99% बंदों को ये नहीं पता अभी तक, स्टूडेंट्स को, कि भाई कैसे तैयारी शुरू करनी तो है, बट मैं कैसे तैयारी शुरू करूं, स्टार्ट कहां से करूं, क्या क्या स्टेप्स होंगे, किस टॉपिक को पहले शुरू करना चाहिए, किस टॉपिक को बाद में कवर करना चाहिए, किस पेस पे तैयारी होनी चाहिए, कितनी देर पढ़ना चाहिए, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस करने चाहिए, कहाँ पे कौन से कॉन्सेप्ट आएंगे। जैसे अगर आप अर्थमेटिक की तैयारी करो तो आपका percentage and ratio and proportion, ये दो चैप्टर्स हैं जो जान है पूरे अर्थमेटिक की। अगर <clears throat> आप शुरू ही अपना प्रॉफिट लॉस से कर रहे हो तो इसका मतलब आपको नॉलेज ही नहीं, ऑब्वियसली। अगर आप अभी भी वेरिएबल वाली अप्रोच पे हैं वेरिएबल यानी X and Y, X Y Z आप कुछ भी लगा रहे हैं, तो इसका मतलब आपकी तैयारी अभी भी अधूरी है। मैं कहूँगा स्टार्ट ही भी नहीं हुई है। मेरे हिसाब से वो तैयारी नहीं है, मेरे हिसाब से तैयारी वो है जब आप परसेंटेज करो, रेशियो प्रोपोर्शन करो, उसके बाद आप इन चैप्टर्स के ऊपर आओ। और इनके कॉन्सेप्ट्स को मैं हमेशा कहता हूँ, it is not a chapter. Ratio proportion आपका टाइम एंड वर्क होगा, टाइम एंड डिस्टेंस, कोई भी चैप्टर आपका कुछ नहीं है। ये सारे के सारे chapter percentage and ratio proportion की क्या है आपके पास एप्लीकेशन। अगर आपको ये चीज पता है ना, तब आप कहो कि हाँ मुझे कुछ पता है, अदरवाइज आपको सीरियसली नहीं पता, फिर आप भ्रमित हो, फिर जहां कहीं से आप पढ़ रहे हो आपको आधा अधूरा पढ़ाया जा रहा है। तो हाउ का मतलब पता चला कैसे, कहाँ तैयारी शुरू करनी है पता चल गया। नेक्स्ट देखो फिर क्या होता है, सब नंबर सिस्टम नंबर सिस्टम के पीछे भाग रहे हैं कि भैया नंबर सिस्टम करो, बट कैसे कैसे हम नंबर सिस्टम को भी इजीली करेंगे, वो सारा का सारा जब आप जुड़ोगे मेरे साथ मैं सारी चीजें बताऊंगा। अभी मैं चलूंगा नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। मैंने बता दिया वाई करना है, क्यों करना है, क्योंकि मुझे आईएएस बनना है। हाउ कैसे करना है ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, नो योर सिलेबस। सबसे पहले आपका जब भी आप तैयारी शुरू करो ना, वाई और हाउ का तो पता चल गया, बट आप ये देखो सबसे पहले आपका सिलेबस क्या है। Keep checking regularly your syllabus, mark your syllabus. जब भी आप करोगे ना, सबसे पहले आपको परसेंटेज मिलेगा, फिर रेशियो एंड प्रोपोर्शन मिलेगा। आप देखो प्रिंट आउट लो सिलेबस का, देखो कितना सिलेबस आपने कंप्लीट किया है अभी तक या नहीं किया, तो किस वे में करना पड़ेगा मुझे। वैसे तो होता क्या, सिलेबस के एंड में ही लिखा होता है एक्सेट्रा और डॉट लगा देते हैं, इसका मतलब तो भैया कुछ भी डाल देंगे, बट जो मेजर सिलेबस है वो हर जगह गिवन होता है, कहीं पे भी। समझ आ गई बात? तो आपको क्या करना है, जब भी आप तैयारी शुरू करें आप सबसे पहले सिलेबस चेक करो कि कैसे आप सिलेबस को करेंगे, कि कौन कौन से चैप्टर है जिन्हें पहले टारगेट करना है। क्योंकि जब सिलेबस पता होगा तो आपको ये भी पता होना चाहिए कौन से चैप्टर से ज्यादा आ रहा है, वो कैसे पता चलेगा, वो अगली स्लाइड में देखते हैं। नेक्स्ट है मार्क इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। <clears throat> देखो मैं हमेशा से ये बात मानता हूँ कि मैं कोई भी एग्जाम की तैयारी करूँ ना, तो मुझे ये ज़रूर बताओ कि मेरे मेजर पोर्शन कौन से चैप्टर से कवर हो रहे हैं, या कौन से वो महारथी चैप्टर्स हैं, कौन से वो बड़े चैप्टर्स हैं कि जहां से मेरा मैक्सिमम सिलेबस कवर हो रहा है। जैसे आज के टाइम में अगर आपकी सी सेट की बात करें, आपका नंबर सिस्टम, आपका नंबर सिस्टम हो गया, आपका परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन हो गया, नंबर सिस्टम के साथ आपका एलसीएम एचसीएफ हो गया, ठीक है। इस तरह के और भी दो तीन चार चैप्टर्स हैं, जैसे आपका डीआई से कम आ रहा है, डीआई से एक आधा क्वेश्चन आ रहा है, क्लियर। तो ये चीजें आपको आगे लेके जाएंगी। जैसे अब अगर मैं इंग्लिश की बात करूं, अब जिस बच्चे ने सिलेबस नहीं चेक किया है ना, हम इस टॉपिक को दोबारा आएंगे सिलेबस। अब जिस बच्चे ने सिलेबस नहीं चेक किया उसके लिए तो इंग्लिश है, इंग्लिश है, है ना, वो तो सब चीजें करेगा, वो तो सब पढ़ेगा। बट आपको इंग्लिश में क्या आ रहा है, आपको सिर्फ और सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन आ रहा है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है। तो जब तक आपको पूरी नॉलेज ही नहीं है तो आप कैसे करेंगे, क्योंकि सिलेबस से आपको थोड़ी चीज़ें दिमाग में रहेंगी। जब आप सिलेबस देख लोगे ना तो आपके दिमाग में रहेगा हाँ हाँ ये मैंने पढ़ा था। फिर जब आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कवर करोगे आपको पता चलेगा। बट एक बात और भी है देखने वाली, भाई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का पता कैसे चलेगा? मैं तो एक फ्रेशर हूँ, मुझे कैसे पता इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है? बट मुझे इतनी सेंस है कि मुझे पढ़ के पता चल जाएगा कि जैसे time of A time of B दी है कि ए किसी काम को इतने दिन में करता है, बी इतने काम में करता है, तो ए प्लस बी मिलके कितने में करेंगे। तो मुझे इतनी नॉलेज है सर, इतनी बेसिक नॉलेज है कि मुझे देखते ही आभास हो रहा है कि ये कहीं ना कहीं टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। <coughs> कोई ट्रेन कितनी गति से चल रही है, तो ये स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। किसी चीज पे, किसी आर्टिकल पे इतना प्रॉफिट है, तो सर मुझे सिर्फ इतना ही पता है कि ये प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है। इतनी नॉलेज आपको होनी चाहिए, इतना आभास आपको चाहिए। अंतरात्मा को झिझोड़िए और पूछिए क्या ये पता है, अगर ये पता है तो आप सही रास्ते पे, फिर आपकी तैयारी बिल्कुल सही चलेगी। बिकॉज मार्क इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। बट ये पता कैसे चलेगा कि भैया मेरे इंपॉर्टेंट है, मैं तो फ्रेशर हूँ, मुझे क्या पता, मैंने तो सर आज तक कभी पढ़ा ही नहीं, मैं तो पहली बार आया हूँ, मैंने तो अभी फर्स्ट टाइम तैयारी शुरू की है, ठीक है, पिछली बार मैंने थोड़ा सा देखा था बट मैं एग्जाम मेरा अच्छा नहीं हुआ तो मुझे तो कुछ पता नहीं है। या मैं फ्रेशर हूँ, मैं तो सिर्फ अभी आया हूँ, मैं तो अभी ग्रेजुएट हूँ, या मैं ग्रेजुएशन से पहले तैयारी शुरू कर दी बट मुझे कुछ पता नहीं है। कैसे पता चलेगा? ये आंसर आपका है और एक कमेंट सेक्शन में लिखना है कैसे पता चलेगा कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कैसे मार्क करोगे, क्योंकि आंसर तो मैं अभी पाँच सेकंड में बता दूंगा आपको। <coughs> आपका आंसर है ये एनालिसिस प्रीवियस ईयर पेपर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। अगर मैं आपकी बात करूं तैयारी को बूस्ट करने के लिए, तैयारी को फाइनलाइज करने के लिए, तैयारी को स्टार्ट करने के लिए, सिर्फ और सिर्फ मुझे क्या चाहिए, मेरी प्रीवियस ईयर की एनालिसिस। क्यों चाहिए, क्यों चाहिए? देखो सपोज करो, जैसे मैं अगर बात बताऊं आपको, 2015 से हमने प्रीवियस ईयर पेपर की डिस्कशन स्टार्ट की, 2015 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 और 2023, और ये आ गया 2024। इस पे लगाते हैं वही बड़ा सा क्वेश्चन मार्क। क्लियर? अब आप कहोगे सर लाइन क्यों लगाई आपने? बिल्कुल वाजिब सा आंसर है, होनी नहीं चाहिए। बट प्रीवियस ईयर पेपर को जब आप देखोगे ना, यहां से यहां आपके पास क्या था, आपके पास 15 से मैं बात चलो 20 या 22 क्वेश्चन आ, 15 से या आप अप्रोक्सीमेटली कहो अराउंड 20 से 22 क्वेश्चन आ रहे थे आपके पूरे क्वांट सेक्शन से। ठीक है, इतने ही क्वेश्चन आपके लॉजिकल से और थोड़े बहुत आपके रीजनिंग से, तो लॉजिकल से, बाकी बचे आपके इंग्लिश से। बट 2019 के बाद अगर मैं बात करूं इन एग्जाम्स की, 19 की बात करूं, 20 की बात करूं, 21 की बात करूं, 23 की बात करूं, 22 की बात करूं, तो यहाँ पे 35 से 40 आ रहा है क्या आपका <coughs> क्वांट, 12 से 15 क्या आ रहा है लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है 40, और 20 से 25 क्या आ रहा है आपका 40 और 40। क्लियर? तो मुझे कैसे पता चला कि भैया लॉजिकल में कम आने लग गए, अब क्वांट में ज्यादा आ गए? ये मुझे बताया प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस ने। साफ तौर पे मुझे बताया कि पिछले साल के पेपर क्यों इतने इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर वीडियो भी बनाई है मैंने शायद एक, ठीक है, इसके पहले। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कैसे पता चलेंगे, कैसे मार्क करूंगा मैं? जब आप क्वेश्चन पेपर को एनालिसिस करेंगे आपको पता चलेगा कहां से ज्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं, वही कहां होंगे आपके, वहीं से आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का टारगेट हो जाएगा। क्यों ये इतना इंपॉर्टेंट चल रहा है, क्यों, वाई वाई वाई, क्यों इतना हॉट टॉपिक है कि प्रीवियस ईयर पेपर को हर साल कहते हैं भाई प्रीवियस ईयर करो, बट प्रीवियस ईयर भी ढंग से करने हैं, प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस भी ढंग से करनी है, ऐसे नहीं हवा में तिर उड़ा दिए सर हो गया मेरा तो, नहीं, इसके बाद भी नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस हमें करनी पड़ेगी। मैं बता रहा हूं अभी भी आपको, धोखा खाओगे 23 के ना 24 में भी, मुंह के बल मत गिरना, फिर मैं बताऊंगा रोगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आईएएस बन सकते थे, बट सिर्फ 1 2 5 नंबर के पीछे कुछ दिनों, कुछ घंटों, कुछ मिनट की एक्स्ट्रा तैयारी और कर लेते तो आज शायद वो आईएएस ऑफिसर होते। बट अपने लिए गड्ढा खुद खोदा उन्होंने, क्यों? सी सेट को नजरअंदाज कर। तो आप ऐसा प्लीज मत करो, अभी बता रहा हूं भाई, हाथ जोड़ रहा हूं, प्लीज मत करो। बिकॉज कोई बच्चा जब फोन करके रोता है ना कि सर सिलेक्शन नहीं हो पाया, भाई दिल दुखता है। क्यों? हमारे पास अगर कोई बच्चा आ गया ना तो हमारी कोशिश रहती है वो एक अच्छी सीट पे जाए, वो एक अच्छी तैयारी करे।
ठीक है, कभी एक टीचर ये नहीं चाहेगा कि कोई उसके के पास पढ़ा बच्चा फेल हो, बट आपको निरंतर प्रयास करते रहना, याद रखिएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है भाई कंप्लीट योर सिलेबस। देखो देखो पहली बात आ रहा सौ परसेंट सिलेबस किसी का नहीं होता। मैक्सिमम जो सिलेबस है ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको पता चलेगा, तो आपको आपका सिलेबस कंप्लीट करना है ताकि मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर पाए। समझ आ गई बात? तो जब तक आप सिलेबस कंप्लीट नहीं करोगे ना, मैं कह रहा हूँ अगर आपने 90 टू 95% सिलेबस भी कवर किया ना, टोटल 100% किसी का नहीं होता। मेरी बात याद रखना, मैंने बताया था ना एक्सेट्रा, 100% किसी का नहीं होता, हर जगह 90 टू 95% ही होता है। <coughs> वो 5% राम भरोसे होता है, वो 5% बहुत रेयर है किसी का हो। मुझे 200 में से 200 लेने भी नहीं है, ठीक है, मुझे फुल आउट ऑफ फुल लेने भी नहीं है। मुझे तो क्या करना, मुझे 100 के आसपास जाना, बात खत्म। मुझे उस भेड़ चाल में नहीं चलना कि भैया क्वालिफिकेशन, मुझे क्वालिफिकेशन से ऊपर उठना है। तो कैसे होगा? ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने आपको बताए। क्लियर? चलिए, हमारा जो नया बैच है बेटा उसकी टाइमिंग है तीन से लेके साढ़े चार, ये चार दिन है। टोटल लेक्चर आएंगे आपके पास वन एट्टी, नाइन्टी लेक्चर्स आपका लाइव बैच में मिलेगा, लाइव प्लस ये आपका लाइव प्लस एक तरह से ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है, ठीक है। नब्बे लेक्चर आपको लाइव मिल रहे हैं, ये पचास क्वांट के, पच्चीस लॉजिकल के, पंद्रह आपके पास इंग्लिश के लेक्चर्स हैं। क्लियर? इसके अंदर प्रीवियस ईयर लेक्चर्स हैं पंद्रह आपके पास जो प्री अपलोडेड है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सेक्शन है आपके पास फिफ्टी प्लस, और लाइव मेंटरशिप सेशन है थर्टी। कोई भी प्रॉब्लम हो nine five one triple seven one six five one किसी भी समय इसको कॉल कर सकते हैं या इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। बहुत सुनहरा मौका है, बहुत कुछ एक्स्ट्रा मिल रहा है इसमें। बाकी की अगर आपने वीडियोस देखी होंगी तो उसमें एनालिसिस आपको पता चलेगा होगा। क्लियर? और इसके वीडियो के नीचे एक लिंक मिलेगा आपको व्हाट्सएप ग्रुप का, तो प्लीज़ उस व्हाट्सएप ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, सो दैट आप हमसे लगातार जुड़े रहें। थैंक यू बच्चों, प्लीज़ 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 तैयारी शुरू कर दीजिए जिन्होंने किया, और जो कर चुके हैं वो अपनी तैयारी को बूस्ट दो ताकि आप लोग एक क्वालिफिकेशन एरिया से बाहर निकलें और एक अच्छे स्कोर की तरफ जाइए। मैं भी बात करूंगा, अगर आप एक अच्छे स्कोर की तरफ जाएंगे ना तो आपका बहुत बढ़िया नंबर आएंगे। Clear? Thank you.